दोस्तों नमस्कार, Electrical एंड मोर चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि HT cable का end termination किस तरीके से किया जाता है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको Step by Step बताऊंगा कि HT cable जो होती है उसका end termination kit किस तरीके से भरा जाता है।
आते हैं इसी तरह के।
तो फ्रेंड्स, HT cable का टर्मिनेशन समझने के लिए आपको इस वीडियो के लास्ट तक बने रहना होगा।
हाँ गेट वाले हाँ
जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने थ्री कोर इंटू चार सौ एम एम स्क्वायर की केबल ली है। इस केबल का हम end termination करने वाले हैं। दोस्तों end termination kit दो तरीके से किया जाता है। यदि हमें केबल को सब स्टेशन के अंदर लाना है तो end termination kit अलग तरीके से भरा जाएगा, और यदि केबल को किसी खंभे के ऊपर या पोल के ऊपर लगाना है तो end termination kit अलग तरीके से किया जाता है। यहाँ पर मैंने मेजरमेंट टेप ले ली है। इस मेजरमेंट टेप से हम केबल में 450 mm पर एक निशान लगाने वाले हैं और 450 mm से हम केबल के छिलके को निकाल लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस तरीके से हमें केबल के छिलके को हटा लेना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर हम इंडोर टर्मिनेशन कर रहे हैं, इसलिए हमने 450 mm तक केबल के छिलके को हटाया है। यदि हम आउटडोर टर्मिनेशन करते तो उसके लिए हमें केबल को 550 mm तक केबल के छिलके को हटाना होता। केबल के छिलके को हटाने के बाद इस केबल के अंदर इस तरीके से आर्मर्ड वायर निकलते हैं। इस आर्मर्ड वायर को हमें इस तरीके से हटा लेना है। दोस्तों जो HT cable होती है उसके अंदर इस तरीके के आर्मर्ड वायर डाले जाते हैं। ये आर्मर्ड वायर हमारी केबल को मजबूती देने के काम आते हैं। उसके साथ साथ केबल के अंदर यह अर्थिंग का काम भी करते हैं। केबल के अंदर से आर्मर हटाने के बाद केबल के अंदर एक और इंसुलेशन आता है, उस इंसुलेशन को भी हमने हटा लिया है। दोस्तों आर्मर हटाने के बाद जो इंसुलेशन आता है वह बहुत ही पतला होता है, उसे हम आसानी से हटा सकते हैं। इंसुलेशन हटाने के बाद केबल कुछ इस तरीके से दिखती है और केबल में इस तरीके से धागा लपटा होता है, उस धागे को हमें हटा लेना है। अब केबल में चारों तरफ आपको प्लास्टिक का कुछ मटेरियल दिखेगा, उस मटेरियल को भी आपको हटा लेना है। प्लास्टिक का जो मटेरियल होता है वह हमारी केबल के अंदर गोलाई देने के लिए काम आता है। उसके साथ साथ यह हमारी केबल को मजबूती भी प्रदान करता है। जब HT cable की लेइंग करी जाती है तो इसको हज़ार, दो हज़ार या तीन हज़ार, चार हज़ार मीटर तक डाला जाता है। तो इतना दूर तक जब केबल को खींचा जाता है तो उसके लिए केबल का इंसुलेशन भी बहुत अच्छा होना चाहिए। यदि केबल का इंसुलेशन अच्छा नहीं होगा तो उससे केबल डैमेज हो जाएगी। इसीलिए केबल के अंदर आर्मर डाले जाते हैं, उसका इंसुलेशन अच्छा रखा जाता है और अंदर की साइड में इस तरीके का पीवीसी का मटेरियल डाला जाता है ताकि हमारी केबल के अंदर मजबूती बहुत ज़्यादा हो जाए और केबल खींचते वक्त डैमेज ना हो। यहाँ पर हमने केबल के तीनों कोर को अलग कर लिया है। यहाँ आप देख सकते हैं थ्री कोर की जो केबल है ये तीनों कोर अलग हो गई है। इन तीनों कोर के ऊपर कॉपर की स्ट्रिप चढ़ी हुई है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर चमकीली कलर की स्ट्रिप चढ़ी हुई है। इस कॉपर की स्ट्रिप को हमें निकालना होगा। उससे पहले हमें केबल के अंदर 100 mm पर एक निशान लगाना होगा। हमें यहाँ से लेकर यहाँ पर हमें एक निशान लगाना होगा और उस निशान पर हमें टेप लगा देनी होगी। इस तरीके से हमें तीनों कोर पर टेप लगा देनी है और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें केबल के अंदर जो स्ट्रिप है उसे निकाल लेना है।
दोस्तों, यहाँ पर जो कॉपर की स्ट्रिप है वह हमारी केबल में अर्थिंग का काम करती है। जैसा कि हमने हाई वोल्टेज की केबल ली है तो यहाँ पर हम इस केबल के अंदर 11 केवी या फिर 6.6 केवी फ्लो कराने वाले हैं। तो यदि हमारे केबल के अंदर 6.6 केवी या फिर 11 केवी फ्लो होगा तो इस केबल के आउटर कोर पर कुछ वोल्टेज डेवलप हो जाएगा। उस वोल्टेज को कम करने के लिए, उस वोल्टेज को न्यूट्रलाइज करने के लिए इस केबल के ऊपर प्रत्येक कोर पर कॉपर की स्ट्रिप लगी हुई होती है, ताकि कॉपर की स्ट्रिप से हमारे केबल के अंदर जो भी वोल्टेज बने वह वोल्टेज न्यूट्रलाइज हो जाए, क्योंकि हम इस कॉपर की स्ट्रिप को अर्थ कर देते हैं। आगे मैं आपको बताऊंगा कि इस कॉपर की स्ट्रिप को हम किस तरीके से अर्थ करते हैं। यहाँ पर हमने तीनों कोर के ऊपर से कॉपर की स्ट्रिप को हटा लिया है। कॉपर की स्ट्रिप हटाने के बाद यहाँ पर ब्लैक कलर की कोर दिख रही है। दोस्तों, यहाँ पर जो तीनों कोर के ऊपर ब्लैक कलर का जो मटेरियल लगा है, उस ब्लैक कलर के मटेरियल को हमें हटाना होता है। ब्लैक कलर के मटेरियल को हटाने के लिए हमें कांच की ज़रूरत पड़ती है। कोई भी टर्मिनेशन किट आता है तो उसके अंदर इस तरह का एक कांच होता है। उस कांच के द्वारा इस केबल के ऊपर जो ब्लैक कलर का मटेरियल है उसे हटा लेना होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस ब्लैक कलर के मटेरियल को हटाने में बहुत मेहनत लगती है और बहुत धीरे धीरे करके इसे हटाना होता है। इसको हटाते वक्त हमें ध्यान रखना होता है कि हमारी केबल डैमेज ना हो जाए, इसीलिए हमें इसको बहुत सावधानी के द्वारा निकालना होता है। दोस्तों, यदि हम इस ब्लैक कलर के मटेरियल को नहीं हटाएं और बिना हटाए ही हम केबल को चार्ज कर दें तो हमारी केबल डैमेज हो जाएगी, हमारी केबल के अंदर शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों, यहाँ पर जो ब्लैक कलर का मटेरियल देख रहे हैं यह एक तरह से सेमीकंडक्टर मटेरियल है। इसको लगाने का पर्पज़ यह होता है कि हमारी जो HT cable होती है उसके अंदर 11 केवी या फिर 6.6 केवी वोल्टेज हम फ्लो कराएंगे। यदि इतना वोल्टेज फ्लो होगा तो हमारी केबल के ऊपर कुछ वोल्टेज डेवलप हो जाएगा। जैसा कि मैंने बताया था, कॉपर की जो स्ट्रिप लगी हुई होती है, कॉपर की स्ट्रिप भी वही काम करती है और यह जो सेमीकंडक्टर मटेरियल है वो भी यही काम करता है। तो सेमीकंडक्टर मटेरियल बहुत अच्छी तरीके से केबल के प्रत्येक कोर के ऊपर चिपका होता है, बल्कि जो कॉपर की स्ट्रिप होती है वह इतनी अच्छी तरीके से लगी हुई नहीं होती है। इसीलिए सेमीकंडक्टर मटेरियल को इसके ऊपर अच्छी तरीके से चिपका जाता है। जब हमारे केबल के अंदर बहुत ज़्यादा वोल्टेज बनता है तो कुछ वोल्टेज का लीकेज हमारे केबल के ऊपर भी आता है। उस केबल के ऊपर लीकेज को कम करने के लिए यहाँ पर सेमीकंडक्टर मटेरियल लगा दिया जाता है, उसके ऊपर कॉपर की स्ट्रिप लगा दी जाती है और इन दोनों को अर्थ कर दिया जाता है। तो यहाँ पर हमने तीनों कोर के ऊपर से इंसुलेशन को हटा लिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं जो ब्लैक कलर का इंसुलेशन है उसको हमने हटा लिया है। अब हमारी जो केबल है वह बिल्कुल साफ़ सुथरी दिख रही है, मतलब बिल्कुल ट्रांसपेरेंट दिख रही है। आप देख सकते हैं केबल बिल्कुल वाइट कलर के अंदर दिख रही है। इसके ऊपर दोस्तों जरा सा भी ब्लैक कलर का मटेरियल नहीं होना चाहिए। यदि ब्लैक कलर का मटेरियल थोड़ा सा भी रहेगा तो वह अर्थ कर जाएगा, जिससे हमारी केबल शॉर्ट हो सकती है। तो आपको बड़ी सावधानी से इसे हटाना होगा। ब्लैक कलर का मटेरियल हटाने के बाद हमें प्रत्येक कोर पर एमरी पेपर से घिसाई करनी होगी और एमरी पेपर से अच्छी तरीके से घिसना होगा ताकि हमारा जो केबल है वह बिल्कुल साफ़ हो जाए और केबल के ऊपर ज़रा सा भी ब्लैक कलर का मटेरियल यानी सेमीकंडक्टर मटेरियल ना रहे, जिससे हमारी केबल के अंदर डैमेज होने की संभावना खत्म हो जाए। इसलिए हम इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद अल्कोहल बेस्ड एक क्लीनिंग लिक्विड होता है, उस क्लीनिंग लिक्विड से हमें प्रत्येक कोर को साफ़ करना होगा। इसके बाद हमें अर्थिंग करनी होती है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कॉपर की स्ट्रिप है, उन कॉपर की स्ट्रिप के ऊपर हमें इस तरीके से वायर लपेटना होगा। तीनों के ऊपर से वायर लपेट कर हमें आर्मर्ड तक वायर को ले जाना होगा और आर्मर्ड में ले जाकर वायर को टाइट कर देना होगा।
अब हमें यहाँ पर जो आर्मर्ड है उसके ऊपर क्लैंप को चढ़ाना होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरीके से जो क्लैंप होता है उसको चढ़ाते हैं और क्लैंप के अंदर एक अर्थिंग स्ट्रिप को डाला जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं अर्थिंग की जो फ्लेक्सिबल स्ट्रिप होती है उसको क्लैंप के अंदर डाल दिया जाता है और उसके साथ ही जो कॉपर के वायर आते हैं, जो ऊपर से कॉपर के वायर आए हैं उसको भी क्लैंप के अंदर डाल दिया जाता है और फिर क्लैंप को अच्छी तरीके से टाइट कर दिया जाता है। यहाँ पर आपको फ्लेक्सिबल अर्थिंग स्ट्रिप दिख रही है। इस अर्थिंग स्ट्रिप को हम पैनल के अंदर अर्थ करेंगे। जब हम केबल को पैनल के अंदर चढ़ाएंगे तो वहाँ पर हम इस अर्थिंग स्ट्रिप से इस केबल को अर्थ कर देंगे। अब इसके ऊपर पीवीसी टेप से इंसुलेशन चढ़ा दिया जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस तरह की टेप को हमें इस ब्लैक वाले पोर्शन के ऊपर चढ़ा दिया जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं, हमें 20 एम एम तक इस ब्लैक वाले पोर्शन पर इस टेप को चढ़ाना है। इस टेप को स्ट्रेस कंट्रोल मैस्टिक टेप कहा जाता है। ये टेप 10 एम एम हमारे इंसुलेशन के ऊपर रहेगी और 20 एम एम हमारे ब्लैक वाले पोर्शन पर रहेगी। ये करने के बाद हमारा नेक्स्ट जो प्रोसेस होगा उसके अंदर हम केबल पर बूट को चढ़ाएंगे। बूट चढ़ाने का मतलब यह होता है कि हमारी केबल के अंदर एक इंसुलेशन को चढ़ाया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह का एक मटेरियल होता है, उसको हमें केबल पर चढ़ाना होता है। हम केबल पर अच्छी तरीके से उसको चढ़ा देते हैं और चढ़ाने के बाद इसको हीट करके गर्म करके केबल पर फिक्स कर दिया जाता है। ये हमारी केबल को मजबूती देने के काम आता है। हमारी केबल किसी बाहरी चीज़ से डैमेज ना हो जाए उसके लिए इसे लगाया जाता है। जब हम केबल को किसी पैनल के अंदर डालते हैं तो पैनल के अंदर जिस होल से हम केबल को लेकर जाएंगे तो उस होल के एजेस से हमारी केबल डैमेज ना हो जाए उसके लिए हम यह बूट चढ़ाते हैं। ये बूट जो होता है वह पीवीसी मटेरियल का बना होता है। जब इसे हम गर्म करते हैं तो यह सिकुड़ जाता है और सिकुड़ कर हमारी केबल पर अच्छी तरीके से फिक्स हो जाता है। इसके बाद हमें केबल के प्रत्येक कोर पर heat shrinkable stress control tube चढ़ानी होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो काले कलर की ट्यूब है यह स्ट्रेस कंट्रोल ट्यूब कहलाती है और इसे हमें प्रत्येक कोर पर चढ़ाना होता है। इस तरीके से हमें प्रत्येक कोर पर इस ट्यूब को चढ़ाकर गर्म करना होता है। इस ट्यूब को चढ़ाते वक्त हमें ध्यान रखना होगा कि हमारी जो कॉपर की स्क्रीन है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कॉपर की स्क्रीन है उसे 10 एम एम छोड़ना होगा और 10 एम एम ऊपर से हमें इस ट्यूब को चढ़ाना होगा। जैसा कि मैंने इमेज में भी दिखाया है, इसके अंदर हमने 10 एम एम तक कॉपर की जो स्ट्रिप है उसको छोड़ा है और उसके ऊपर इस हीट श्रिंकेबल ट्यूब को चढ़ाया है। इस ट्यूब को चढ़ाने के बाद इसे भी गर्म करना होता है। गर्म करने पर यह ट्यूब अच्छी तरीके से हमारी केबल के ऊपर चिपक जाती है। इस ट्यूब को चढ़ाने का रीज़न यह होता है कि यह हमारी ट्यूब को इंसुलेशन प्रदान करती है, उसके साथ साथ यह मजबूती भी देने का काम करती है। जैसा कि हमने इस ट्यूब को इस ब्लैक वाली स्क्रीन के ऊपर चढ़ाया है। ये हम इसलिए करते हैं ताकि हमारी जो ब्लैक वाली स्क्रीन है वह किसी भी कंडीशन के अंदर हमारे कंडक्टर के साथ कॉन्टैक्ट ना बना ले, क्योंकि यदि हम पैनल के अंदर केबल को चढ़ाएंगे और जिस होल से केबल को पैनल के अंदर घुसाया जाता है उस होल की एजेस से हमारी केबल डैमेज हो सकती है और यदि केबल यहाँ से डैमेज हो गई तो यह ब्लैक वाली स्क्रीन जाकर कंडक्टर के साथ कॉन्टैक्ट बना सकती है और जिससे शॉर्ट सर्किट होने की संभावना बन सकती है। इसलिए यहाँ पर अच्छी तरीके से मजबूती दी जाती है। इसीलिए हमने यहाँ पर सबसे पहले येलो वाली टेप लगाई है। येलो वाली टेप लगाने के बाद उसके ऊपर एक अतिरिक्त इंसुलेशन दिया है ताकि यह किसी भी कंडीशन के अंदर हमारी केबल डैमेज ना हो। इसके बाद केबल में लग किया जाता है। लग करके इस लग को क्रिम्पिंग टूल से क्लैंप कर दिया जाता है और अच्छी तरीके से क्लैंप किया जाता है। दो या तीन जगह से इस लग को दबाकर अच्छी तरीके से केबल के ऊपर फिक्स कर दिया जाता है। अब हमें लग के ऊपर रेड टेप को लगा दिया जाता है। इस रेड टेप को रेड मैस्टिक टेप कहा जाता है। इसे हमें लग के ऊपर फिक्स करना होता है।
अब इस केबल के ऊपर इस तरह का एक और इंसुलेशन चढ़ाना होता है। इस इंसुलेशन को हम heat shrinkable anti tracking tube कहते हैं। इस ट्यूब को हमें केबल के ऊपर प्रत्येक कोर पर चढ़ाना होता है। प्रत्येक कोर पर इस ट्यूब को चढ़ाने के बाद इसे गर्म करके केबल के ऊपर फिक्स कर दिया जाता है। ये सारा प्रोसेस करने के बाद हमारी केबल अब टर्मिनेट करने के लिए तैयार है। अब हम केबल को कहीं पर भी टर्मिनेट कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि end termination kit किस तरीके से करना होता है और end termination kit करते वक्त आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और यदि आपके और भी कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करके बताएँ। Thank you दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much.